नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल खेती की जानकारी में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान की फसल में कम लागत में ऐसी कौन सी उर्वरक का प्रयोग करना चाहिए जिससे आपकी धान की फसल 35 से 40 क्विंटल तक की उपज दे सके। तो किसान भाइयों, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास बने बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको चैनल के माध्यम से मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे कि अगर आपकी धान की फसल 30 से 40 दिन के अंतराल की हो गई है तो आपको अपनी धान की फसल में एन पी के उन्नीस उन्नीस का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि किसान भाइयों इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटासियम बराबर मात्रा में मौजूद होते हैं, जो हमारे धान की फसल के लिए बहुत ही ज़रूरी तत्व रहते हैं। किसान भाइयों, बात करेंगे नाइट्रोजन के बारे में तो ये हमारे पौधे का विकास करता है, पत्तियों का विकास करता है एवं इससे हमारे पौधे को प्रोटीन भी मिलता है, जो हमारे पौधों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। किसान भाइयों, यह हमारे पौधे को विटामिन भी प्राप्त करवाता है एवं हमारे पौधे को कोशिका का विभाजन करके हरापन लाता है। अगर हम पौधे को नाइट्रोजन नहीं देते हैं तो यह विकास विटामिन एवं हरापन को प्रभावित कर देता है। किसान भाइयों, अब हम बात करेंगे फास्फोरस के बारे में। फास्फोरस से पौधे में जो जड़ें होती हैं ज़्यादा मजबूत होती हैं, पौधे में तने ज़्यादा विकसित होते हैं और बालियां ज़्यादा आती हैं एवं दाना भराव ज़्यादा होता है। अब हम बात करेंगे पोटासियम के बारे में। तो किसान भाइयों, पोटासियम की पूर्ति होने पर पौधे में रोग कम लगना, रंध का खुलना एवं बंद होना, दाने एवं पौधे की गुणवत्ता पर अच्छा प्रभाव पड़ता है। किसान भाइयों, अब हम बात करेंगे इसके डोज के बारे में। तो आप इसका प्रयोग 75 ग्राम प्रति 15 लीटर पंप में छिड़काव के माध्यम से कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप इसका प्रयोग हमारी बताई गई बातों के हिसाब से करते हैं तो आपके खेत में प्रति एकड़ 35 से 40 कुंटल तक की उपज ले सकते हैं। आशा करते हैं किसान भाइयों जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास बने बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि खेती बागवानी एवं डेयरी संबंधित जानकारी आपको समय-समय पर मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।